सो हेलो ट्रेडर, कैसे हैं आप सभी। आज की वीडियो में हम फिर से लाइव trading करने वाले हैं और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ हो रही है, यानी कि ये एक सपोर्ट का काम कर रही है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर चांसेस हैं कि मार्केट इस ट्रेंड लाइन को नीचे की तरफ ब्रेक करेगी। तो यहाँ पर एक पुट में एंट्री बन सकती है। इससे पहले मैं आपको देखो 30 मिनट के चार्ट फ्रेम में आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आपको क्या दिखेगा, एक नेगेटिव कैंडल यहाँ पर बन चुकी है। आप इधर देखोगे ना साइड में तो नेगेटिव कैंडल देखो बनी हुई है। तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि मार्केट नीचे आएगा और आराम से हमें 10-12 पॉइंट बड़े आराम से मिल सकते हैं, ठीक है ना। तो आरएसआई भी आप देख सकते हैं कि 15 जो भी मिनट की कैंडल बनी हुई है ना, वहाँ पर भी नेगेटिव कैंडल बनी है देखो रेसिस्टेंस पर, है ना। और अगर मैं 5 मिनट के टाइम फ्रेम में दिखाऊं तो 5 मिनट के टाइम फ्रेम में कुछ इस तरीके का सिस्टम बना हुआ है। तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि मार्केट इस लेवल को ब्रेक करेगा। हम यहाँ पर ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं और इस लेवल को जैसे ही ब्रेक करेगा तो आराम से मार्केट 50-60 पॉइंट यानी कि 750 तक आने की कोशिश ज़रूर करेगा, ठीक है ना। यहाँ से इसको ब्रेक करने के चांसेस है और यहाँ तक आने की कोशिश करेगा। सेकंड जो सपोर्ट रहेगा वो नीचे वाला रहेगा, लेकिन अपना टारगेट पहले वाले तक ही रहेगा 750, ठीक है ना। चलो अभी जो भी है मैं आपको groww एप्लीकेशन में लेके चलता हूँ। एंड यहाँ पर पीसीआर रेशो देख सकते हो 73 है, मतलब नेगेटिव है। एंड चलो यहाँ पर मैं आपको एक प्रीमियम प्राइस जो भी है लेकर दिखाता हूँ। यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट अगर आप देखोगे 23,850 पर 6,000 के लगभग है, ठीक है ना। तो कोई दिक्कत नहीं है, चा, चांसेस है नीचे के आने के। तो हम यहाँ पर पुट में एंट्री रेडी रखते हैं और यहाँ पर जो भी हम पुट में एंट्री लेंगे, एक बार मैं आपको चार्ट दिखा देता हूँ। चलो, एंड ज़्यादा चांसेस है इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगा मार्केट, क्योंकि करेगा ना तो अच्छी मूवमेंट आएगी 50-60 पॉइंट की, तो हमें आराम से यार 10-15 पॉइंट मिल सकते हैं, है ना। 20 भी मिल जाए, 30 भी मिल जाए, मैं ये नहीं बोल रहा, लेकिन हाँ हम ज़्यादा से ज़्यादा टारगेट 15, 16, 17 पॉइंट ऐसा ही रखेंगे, 20 पॉइंट तक का रखेंगे। कंडीशन देखेंगे क्या है, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं रेडी रखता हूँ पुट की एंट्री। एंड इस कैंडल की क्लोजिंग नीचे होते ही, इसके नीचे होते ही ट्रेंड लाइन के नीचे निकलने के बाद नहीं, पहले ही मैं ट्रेड ले लूँगा, ठीक है ना। अगर आप देखोगे तो देखो रिजेक्शन आ रहा है काफ़ी, ट्रेंड लाइन की क्रॉस करने के ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि ऐसी कंडीशन में ट्रेंड लाइन बड़ी आसानी से टूट सकती है, ठीक है ना। तो देखेंगे बड़े आराम से नीचे का मूव देखो खाली दिख रहा है नीचे की तरफ आने के लिए, रास्ता है नीचे। अगर आप देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ दो सपोर्ट काम कर रहे हैं नीचे, तो यहाँ पर ये 750 तक आने की कोशिश करेगा। तो रिजेक्शन देखो कैंडल काफ़ी नीचे तक आ रही है, रिजेक्शन रिजेक्शन मिल रहा है सेलिंग का। अगर ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गई तो अच्छी मूवमेंट मिलेगी, सेलर एक्टिव होंगे यहाँ पर। मतलब जो रिटेलर है ना वो सेलर की बात कर रहा हूँ, बड़े सेलर नहीं, जो रिटेलर है, ठीक है ना, छोटे मोटे सेलर तो एक्टिव होंगे और सेलिंग करेंगे। और जिन्होंने इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करके बाय किया होगा वो भी फिर सेल करेंगे, उनका भी ऐसे लेट होगा। तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहेंगे इसके नीचे आने के।
सो, देखो काफ़ी मतलब हो चुकी है नीचे की तरफ, तो हम यहाँ पर अपनी पुट में एक एंट्री लेते हैं क्योंकि चांसेस हैं नीचे आने के। डराएगी तो सही वैसे, <laughs> लेकिन कोशिश करेगी मार्केट नीचे आने की, डरने वाली तो कोई बात है नहीं, ठीक है ना। अपना एसएल भी रेडी है, कोई दिक्कत नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा हम लेवल का एसएल लूँगा, देखो मैं पॉइंट का एसएल नहीं लूँगा, मैं लेवल का एसएल लूँगा और एसएल होना ज़रूरी है। देखो नेगेटिव कैंडल बना दी है, ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगी तो आराम से मार्केट नीचे आएगी, लेकिन चांसेस बहुत कम है। मतलब कि कम ये नहीं मैं आपको बोल रहा कि कम है, लेकिन हाँ आएगी ज़रूर, लेकिन यार दिक्कत देगी मार्केट। मतलब कहने का मतलब ये है कोई भी लेवल ब्रेक करती है ना तो बड़े आसानी से आ जाएगी, फिर तो पैसा बड़े आसानी से बन जाएगा। भाई इसको निकालना भी है, जिन्होंने पुट में एंट्री ली है, जिन्होंने कॉल में एंट्री ली है, उनको कंफ्यूज भी तो करना है ना। तो कंफ्यूज करेगी, कंफ्यूज करके या फिर ऐसे लिट करके कुछ भी कर सकती है। नीचे तो देखो इसको आना पड़ेगा भाई, एनालिसिस के हिसाब से नीचे तो इसको आना पड़ेगा किसी भी हालत में। लेकिन देखते हैं भाई, वो इसकी मर्जी चलेगी ना मार्केट की, इसको कैसे आना है, किस तरीके से आना है, वो इसको ही पता है, हमें थोड़ी ना पता होगा, ठीक है ना। तो अभी देख सकते हैं, हाँ भाई हो रहा है काम, होने देते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा अपना बीस पॉइंट का टारगेट रहेगा, ठीक है ना, पंद्रह बीस पॉइंट का टारगेट रहेगा। और आज तो लास्ट दिन है थर्टी डे trading challenge का, तो लॉस नहीं होना चाहिए यार, मैं पूरी कोशिश करूँगा लॉस नहीं होगा, ठीक है ना। चलो देखते हैं एक मिनट, यहाँ पर आपको चलो दिखाई देता हूँ पोजीशन डिटेल्स वगैरह, क्योंकि सॉरी टारगेट लगा लेते हैं पहले हम, ठीक है ना। चलो इसको मैं सेल करूँगा एक सौ बयासी या फिर हाँ चलो एक सौ तिरासी के आसपास इसको सेल करने की कोशिश करेंगे, लेकिन एक सौ तिरासी में यार कम पॉइंट मिलेंगे, है ना। देखते हैं, एडिट कर देंगे इसको, कोई दिक्कत नहीं है, एडिट कर देंगे। अभी अगर आप देखोगे तो <laughs> कुछ खास नहीं, एक पॉइंट का भी प्रॉफिट नहीं चल रहा है। मैंने ये लगा दिया है ऑर्डर, इसको मॉडिफाई भी हम कर सकते हैं बड़ी आसानी से, अगर आपको करना नहीं आता हम तिरानवे कर देते हैं, चलो <laughs> तिरानवे पर अब सेल होगा ये, ठीक है ना। ओके अभी ना लॉस, सॉरी लॉस तो चल रहा है। ओके ओके ओके, चांसेस है मार्केट के नीचे आने के। सस्टेंस अगर कर रही है ना, सपोर्ट पर सस्टेंस कर रही है तो है दम है, नीचे आ सकती है मार्केट बिल्कुल। ऐसा नहीं है कि भाई साहब मैं बोल रहा हूँ कि आएगी तो आएगी, नहीं आएगी तो नहीं आएगी। भाई एनालिसिस किया है, आएगी ज़रूर आएगी, है ना। हम्म, लेकिन वो अलग तरीका मार्केट अपनाएगी, हमारे तरीके से नहीं आएगी, अपने तरीके से <laughs> जो भी है ये इसको करना होगा, तो बिल्कुल करेगी। लेकिन देखो ट्रेडर का जो भी मकसद प्रॉफिट कमाना होता है, ठीक है ना, क्या प्रॉफिट कमाना होता है, लेकिन मार्केट का मकसद क्या होता है ये भी आपको पता होना चाहिए। मार्केट का मकसद होता है कि रिटेलर ट्रेडर को बाहर निकालना, उनका लॉस करना, उन्हें ट्रैप करना। ये अगर आप चीज़ें, इन चीज़ों से अगर आप बच जाओगे, संभाल लोगे तो पैसा आपके हाथ में आएगा, प्रॉफिट आपके हाथ में आएगा। वरना मार्केट पूरी कोशिश करती है भाई, ये बहुत तगड़ी चीज़ है यार trading यार, सबके बस की बात नहीं है। आप आप अगर इसे समझ गए तो समझ लो आपके पास कुबेर का ख़जाना आ गया, नहीं तो भाई देखो आपको पता है भाई साहब सब नहीं समझ पाएंगे इसको, लेकिन जो समझ गया भाई माला माल है, है ना। <laughs> तो कोई दिक्कत नहीं है, देखते हैं, इंतज़ार करते हैं। आरएसआई भी 50 के नीचे है, हमें साइन दे रहा है मार्केट नीचे आ सकता है एंड ट्रेंड लाइन ब्रेक करेगा तो बढ़िया मोमेंट मिलेगी। चार तेईस हज़ार सात सौ पचास तक मुझे इसका <laughs> दिख रहा है सिस्टम, ये ज़रूर आएगा क्योंकि ट्रेंड लाइन ब्रेक होगी तो नीचे भी जा सकता है 720-25 के आसपास, लेकिन देखो मैं ज़्यादा नहीं एक्सेप्ट करूँगा, मैं 750 तक ही। चलो पोजीशन डिटेल्स, हाँ तो हमें यहाँ पर 4-5 पॉइंट मिल रहे हैं, चलो कोई दिक्कत नहीं है, मिलने देते हैं। एंड 6 पॉइंट के लगभग मुझे मिल रहे हैं यहाँ पर। ओके 5 पॉइंट 6 पॉइंट, यार इतने ही चल रहा है, क्या बात है। आज थोड़ा सा मतलब ऐसा ही मार्केट चल रही है, वॉलेटिलिटी नहीं है या फिर मतलब इतना खास नीचे आ ऊपर नहीं जा रही है, नहीं तो फिर निफ्टी कल परसों तो बहुत ख़तरनाक चली थी यार, 50 पॉइंट 10 पॉइंट 20 पॉइंट सेकंडों के अंदर मिल रहे थे बहुत आसानी से, ठीक है ना। एंड 5 पॉइंट के ऊपर अटकी हुई है अभी 5 पॉइंट। चलो मैं आपको चार्ट दिखाता हूँ, देखो ब्रेक कर रही है, कोशिश पूरी कर रही है एंड कोशिश रहेगी मार्केट की। देखो एक बात बताऊं आपको, देखो ये जो मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रखी है ना, ये मैंने ने, मैंने ही नहीं कर रखी है, ये सभी रिटेलर ने कर रखी है। एक बात ध्यान देना है, जहाँ पर अगर आपको आसानी से ट्रेड मिल रही है ना, जहाँ पर मतलब कि वहाँ पर दिख रहा है कि हाँ भाई यहाँ पर आसान है और मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा, मतलब आपको कोई ज़्यादा कन्फ्यूज़न नहीं दे रही मार्केट की हाँ भाई यहाँ से ऊपर जाऊँगी नीचे आऊँगी, तो वहाँ पर मार्केट थोड़ी दिक्कत करती है। क्योंकि यार ये जो ट्रेंड लाइन है, ये मार्केट है, ये कैंडल है 5 मिनट की, ये सभी को दिख रही है बराबर। लाखों करोड़ों ट्रेडर है भाई, एक्सपर्ट पड़े हैं, प्रो ट्रेडर, और भाई भरे पड़े हैं, कितने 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 एजुकेशन लेकर बैठे हैं, कितने कितने साल, 10-10 साल हो गए, 5-5 साल वो वाले बैठे हैं। तो भाई साहब वो, और जो अभी आया है 2 महीने, जिसको 2 महीने हुए हैं, 3 महीने, जिसको 1 दिन हुआ है, जिसको 1 साल हुआ है, वो भी है इसमें, 10 साल वाला भी है, 1 साल वाला भी है इसमें। तो इस हिसाब से फिर क्या निकल के आएगा भाई, 10 सा-, साल वाला है वो जीतेगा, 1 साल वा-, वाला नहीं जीतेगा, है ना। तो मार्केट को वो ही समझ सकता है भाई जिसके पास एक्सपीरियंस है। एक्सपीरियंस कैसे आएगा? एक्सपीरियंस आएगा ट्रेड करने से।
है ना। ट्रेड करने से, प्रैक्टिकल करने से, वैसे नहीं देखने से, प्रैक्टिकल करने से। अब मार्केट तो पूरी कोशिश करेगी, देखो भाई देखो अब क्या कर रही है मार्केट, आप देखो अब इसने कैंडल की क्लोजिंग देखो, डोजी कैंडल की क्लोजिंग करी है ट्रेंड लाइन पर, देखो डोजी है ये, एंड डोजी के बाद अब देखते हैं क्या होता है भाई साहब। कोशिश तो पूरी करेगी, अपना एसएल ऊपर है कैंडल के ऊपर, ठीक है ना, इस कैंडल के ऊपर है अपना एसएल, जो बीच वाले डोजी कैंडल है ना इसके ऊपर है। इसके ऊपर जाएगी तो मैं सेल कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, फिर नेक्स्ट ट्रेड लेंगे। लेकिन यार मेरा मन नहीं मानता कि ये ऊपर जाएगी, मैं सही में झूठ नहीं बोल रहा, ऐसा ऐसा ही सिस्टम स्ट्रक्चर मार्केट का बन रहा है। वो स्ट्रक्चर नहीं बन रहा कि जो ऊपर जाएगी मार्केट, नहीं यार ऐसा यहाँ पर स्ट्रक्चर नहीं बन रहा है। लेकिन फिर भी मैं इंतज़ार करूँगा, या तो एसएल हिट होगा या फिर अपना टारगेट हिट होगा, ठीक है ना। तो देखते हैं, इंतज़ार करते हैं, टारगेट हिट होगा या फिर एसएल। तो कर रही है कोशिश, करने देते हैं। सो क्रॉस तो कर रही है मार्केट, करने देते हैं, इंतज़ार करते हैं थोड़ा सा। भाई देखो सस्पेंस होना चाहिए, इंतज़ार करना पड़ेगा थोड़ा सा, तो मैं इंतज़ार करता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, आने देते हैं, धीरे धीरे से आएगी ये और देखते हैं भाई ऐसे हिट होगा या फिर टारगेट हिट होगा। 750 तक अपना जो भी है टारगेट है और कोशिश करते हैं, मार्केट कर रही है, कर रही है कोशिश। अगर ये एक बार 80 के नीचे चली जाएगी ना तो थोड़े से चांसेस रहेंगे, लेकिन इतनी आसानी से मार्केट आई थी, आती नहीं है यार भाई, आती नहीं है इतनी आसानी से। हाँ कर रही है कोशिश, देखते हैं, कम ऑन कम ऑन, एक बार नीचे आ जाए ना ये तो मज़ा आ जाएगा, 80 के नीचे आ जाए ना तो मज़ा आ जाएगा, उसके बाद देखेंगे प्रॉफिट कितना हो रहा है, लॉस कितना हो रहा है। लेकिन इतनी आसानी से कैसे आएगी ये, ये एक बार इसको रिटेस्ट करना चाहिए मेरे हिसाब से, मतलब कि ऊपर जाना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि देखो मार्केट जहाँ पर आपको दिख रही है ना कि हाँ नीचे आएगी सीधी, तो वहाँ पर हो सकता है मार्केट कुछ गड़बड़ करे यार। इतनी आसानी से मार्केट दिखा कर, मतलब कि सफ़ा दिख कर नीचे नहीं आ सकती, कुछ तो करना पड़ेगा मार्केट को यार, ये करना पड़ता है। मैं आपको हर वीडियो में बोलता हूँ कि ये मार्केट को करना पड़ता है, इतनी आसानी से मार्केट नीचे नहीं आ सकती, कुछ ना कुछ तो करना पड़ता है मार्केट को, रिटेलर को बाहर निकालना पड़ता है। प्रॉफिट देखते हैं तो यहाँ पर वन थाउजेंड का क्या बात है, एक दस पॉइंट यहाँ पर हमें मिल रहे हैं, लेकिन हमें दस पॉइंट नहीं, हमें पंद्रह से बीस पॉइंट की आवश्यकता है, हमें तो उतने चाहिए, तो कोई दिक्कत नहीं है, उतने भी मिलेंगे, थोड़ा इंतज़ार करते हैं। चलो मैं दिखाता हूँ कैंडल। हम्म देखिए क्या कर रही है मार्केट, देखो नीचे का दिखाकर अब ऊपर है, तो इतनी आसानी से मार्केट नीचे नहीं आएगी। जो मैंने ऊपर देखो ईएमए है ना, ईएमए, ईएमए नाइन ईएमए, इसको टच करके नीचे आए तो मज़ा आएगा, थोड़ा सा स्विंग बनाए मार्केट, मतलब जो ट्रेंड लाइन नीचे की तरफ क्रॉस होगी ना तो एक बार इसको रिटेस्ट करे, इसे रिटेस्ट मतलब कि ऊपर जाए उसके बाद फिर नीचे आएगी ना तो कंफर्मेशन बढ़िया मिलेगी। देखो स्विंग जो रिटेस्ट करके मार्केट आती है ना तो वो बढ़िया एकदम मूव रहता है और वो ही बढ़िया होता है। तो देख सकते हो भाई साहब <laughs> क्या कर रही है मार्केट, एक मिनट बची है इस कैंडल में। ओ वाह क्या कर रही है भाई साहब, ये ऐसे लीड कराएगी। मैं ऐसे लगाना, मैं आपको बता देता हूँ कि अपना एसएल कहाँ पर है। कोशिश, अरे भाई निकल गए यार, जो रिटेलर निकलने थे मुझे भी निकालेगी शायद ही आज। <laughs> और देखिए यार इसे आना तो नीचे पड़ेगा, लेकिन ये कर क्या रही है, आना तो नीचे पड़ेगा पर ये सस्टेंस देखो यार, सस्टेंस ऐसे सस्टेंस करेगी ना तो मज़ा नहीं आएगा। सस्टेंस नहीं करनी चाहिए। अगर ऐसी कैंडल की क्लोजिंग हो गई तो दिक्कत हो सकती है। हाँ इतना देखो मुझे पता है कि इसको नीचे आना पड़ेगा, इतना तो मुझे पता है, ठीक है ना, क्योंकि असली जो सीन है ना वो मैं देख रहा हूँ, ठीक है ना। <laughs> करने देते हैं इसको। ईएमए के ऊपर अगर कैंडल की क्लोजिंग होगी तो मैं मान सकता हूँ कि मार्केट ऊपर ना जाए। देखो ईएमए 9 ईएमए आपको दिख रहा होगा, इस ईएमए के ऊपर कैंडल की क्लोजिंग होगी ना तब मैं मानूंगा। हाँ अपना एसएल हिट हो जाएगा तो मुझे सेल करना पड़ेगा, देखो है ना, अगर अपना एसएल हिट होगा, एसएल थोड़ी सी ऊपर है तो वो फिर मुझे सेल करना पड़ेगा। मैं आपको लगाकर दिखा देता हूँ कि अपना एसएल यहाँ पर है, यहाँ पर अपना एसएल है, ठीक है ना। तो देखते हैं, देखो एक ट्रेड में ऐसे लेट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, दूसरी ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे। ये ट्रैपिंग भी हो सकती है यार, सब कुछ ठीक था यार एनालिसिस के हिसाब से, मार्केट को नीचे आना चाहिए था, पर ये कर रही है कुछ तो गड़बड़, कुछ तो गड़बड़ है दया, कुछ तो गड़बड़ है, ऐसा सिस्टम है, है ना। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में ये तभी तो बोलता हूँ कि पाँच मिनट का टाइम फ्रेम देखना मतलब कि हर वक्त डिसीजन चेंज कर देती है मार्केट छोटे टाइम फ्रेम में, तो इसलिए मैं बड़े टाइम फ्रेम देखता हूँ। तो मैं बड़ा टाइम फ्रेम देख रहा हूँ, कॉन्फिडेंस तो है नीचे का ही, ऊपर का कुछ सिस्टम दिख नहीं रहा है, लेकिन फिर भी मैं अगर इसके ऊपर जाएगी ना, अपने लगा दिया मैंने, देखो लाइन लगा दी है ट्रेंड लाइन, अगर इसके ऊपर जाएगी या फिर वहाँ तक जाएगी तो मुझे यार एग्जिट करना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट की चाल भी हो सकती है ये, और फिर हो सकता है मार्केट ऊपर भी जाए, लेकिन यार एनालिसिस के हिसाब से मार्केट को नीचे आना चाहिए। अब वो देखते हैं कि आएगी कब। मैंने आपसे एक बात कही थी कि मार्केट जहाँ पर यार सभी को दिख रही है ना कि यहाँ से मार्केट नीचे आएगी, वहाँ पर मार्केट बड़ी आसानी से नीचे नहीं आती है, कुछ ना कुछ उसको करना पड़ता है, क्योंकि सभी एक तरफ नहीं सोच सकते। सभी को एक तरफ, अगर सभी एक तरफ सोचेंगे तो उस कंडीशन में फिर मार्केट कैसे चलेगी यार। बायर और सेलर का व्यू चेंज करना पड़ता है मार्केट को, सेलर का व्यू चेंज करना पड़ता है, बायर का व्यू चेंज करना पड़ता है, दोनों एक दूसरे के विरुद्ध होंगे तभी मज़ा आएगा ना, तभी होगा कुछ। दोनों एक साथ सोचेंगे तो मज़ा कैसे आएगा।
तो विरोध तो कर रही है, ये करने देते हैं इसको, कितना विरोध करेगी, ऐसे लेट हो जाएगा और क्या होगा। लेकिन हाँ यार सिस्टम इसका नीचे का था भाई साहब, ऊपर का तो सिस्टम नहीं था। लेकिन अभी ये भी देखो, इसमें भी प्रेशर आ रहा है बाइंग का। ये ऐसी बाइंग कौन सी बाइंग है भाई साहब जो ऐसे आ रही है, कौन बाय कर रहा है यहाँ पर? अरे भाई हद हो गई यार, नीचे का सिस्टम है ऊपर जा रही है। बताओ अपने ट्रेंड लाइन को छुएगी तो मुझे एग्जिट करना पड़ेगा। हाँ सी इसका सिस्टम नीचे की तरफ ही भाई है, इतना मैं आपको बता देता हूँ। ये अपना ऐसे लेट कराएगी, 300-400 का एसएल चल रहा है अपना। आ, मुझे यार एग्जिट करना पड़ेगा यहाँ पर, डरा रही है यार ये। ईएमए के ऊपर कैंडल की क्लोजिंग हो जाएगी तो मुझे कंफर्मेशन मिल जाएगी कि ऊपर जाएगी, लेकिन ईएमए के अगर नीचे कैंडल की क्लोजिंग हो गई तो इसका व्यू नीचे की तरफ ही है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है ना। सस्टेंस तो कर रही है, मुझे एग्जिट करना पड़ेगा भाई, एग्जिट करना पड़ेगा, एग्जिट करना पड़ेगा। चलो मैं एग्जिट कर देता हूँ इसे <laughs> जल्दी जल्दी से। हाँ फिर ट्रेड बनेगी, मैं कर लूँगा, पुट में ही बाय कर लूँगा फिर दोबारा। चलो मैं इसको <laughs> सेल कर देता हूँ, नहीं तो ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। अट्ठावन उनसठ अट्ठावन का मुझे सेल करना पड़ेगा। चलो मैं इसको सेल कर देता हूँ, अट्ठावन से नीचे हो जाएगा नहीं ये ज़्यादा। चलो ठीक है, सात सात आठ पॉइंट का एसएल है। और देख सकते हैं यार अपनी जो एसएल लगा रखा था ना मैंने, इसके ऊपर चली गई देखो यार, तो मुझे यार सेल करना पड़ेगा ना यार। हाँ अगर इस कैंडल की क्लोजिंग ईएमए के नीचे हो जाती है तो मैं कंफर्मेशन मुझे मिल जाएगी। अगर मैं आपको दिखाऊं 30 मिनट के टाइम फ्रेम में, देखो यार 30 मिनट के टाइम फ्रेम में नेगेटिव कैंडल एक यहाँ पर बनी हुई है, तो बहुत कम चांसेस है भाई ऊपर जाए मार्केट, बहुत कम चांसेस है। तो इस कंडीशन में मैं भाई साहब यहाँ पर पुट में ही एंट्री लूँगा, और मेरी पुट में ही ट्रेड बनी हुई थी, लेकिन यार इसने एग्जिट करा दिया। देखो कैसे व्यू चेंज करेगी, अब देखते जाओ व्यू चेंज कैसे करेगी। रिटेस्ट तो इसने कर लिया है, चलो आ, इसके नीचे ईएमए के नीचे हो जाएगी ना कैंडल की क्लोजिंग, मैं पुट में एंट्री रेडी रखता हूँ भाई, लूँगा पुट में भाई, व्यू पुट का है तो पुट में ही लूँगा ना, तो ऐसा थोड़ी ना है। अब भाई साहब इतना बैलेंस नहीं है, ओके बैलेंस नहीं है इतना, हाँ हो जाता है, होगा। चलो मैंने बाई कर लिया है, ओके बाई कर लिया है मैंने। अभी फिर से उसी ट्रेड को पुट में, अब देखते हैं ईएमए के नीचे इसकी क्लोजिंग हो जाएगी, मैं कंफर्मेशन मिल जाएगी। देखो पहले ही कंफर्मेशन मिली हुई थी कि नीचे आएगी, ऊपर नहीं जाएगी। ये तो सिर्फ इसको करना पड़ता है भाई साहब, इसको करना पड़ता है। चलो अब अब काम हो जाएगा अपना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो क्या बात है यार, क्या मतलब क्या व्यू चेंज किया है, क्या खतरनाक, मतलब क्या <laughs> अरे वाह यार। <laughs> देखो कहाँ तक गई है मार्केट और फिर अब नीचे की तरफ सेलिंग आ रही है। ये स्विंग हो गया, रिटेस्ट करके आई है उस लेवल को।
है ना। देखो नहीं हुई भाई, नहीं होगी, ईएमए के नीचे ही कैंडल की क्लोजिंग हुई है तो नीचे आएगी ये। और ये जो कैंडल बनी है ना, ये अभी ग्रीन के बाद में, एक हैमर कैंडल के बाद में, ये कैंडल ये दर्शाती है कि इसके बनने के बाद मार्केट नीचे आती है। इस कैंडल के बनने के बाद कभी भी एक ग्रीन कैंडल हैमर टाइप की और बीच में इस तरह की डोजी कैंडल बन जाए तो उस कंडीशन में क्या होता है, मार्केट नीचे आती है, ऊपर नहीं जाती है। बहुत कम चांसेस है कि मार्केट ऊपर जाए, ठीक है ना भाई। एनालिसिस किया है यार, ऐसा ही थोड़े ना बताएंगे यार भाई, बता रहे हैं दस में से कम से कम आठ बार सही होता है ये, तो अब भी सही होगा। इसका व्यू नीचे का ही है और नीचे ही आएगी ये, कोई दिक्कत नहीं। देखो हमें क्या फ़र्क पड़ा है, हमारा चार्जेस लगा है बस, बस ट्रेड एग्जिट करा दी, कोई दिक्कत नहीं है। अब जाना उसी तरफ है मार्केट को नीचे की तरफ, तो हमने फिर बाय कर लिया, फ़र्क क्या पड़ेगा, चार्जेस देना पड़ेगा। एक ट्रेड में बयासी रुपये का चार्जेस है, दो ट्रेड में एक, एक सौ साठ के लगभग चार्जेस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेंगे सोलह बीस अट्ठारह ऐसे पॉइंट लेने की कोशिश करेंगे और फिर से मुझे जो भी है उसमें टारगेट लगाना पड़ेगा, सेट करना पड़ेगा। देखिए क्या बात है, देख आप खुद ही देखिएगा आप किस तरीके से देख रहे हो मार्केट का सिस्टम, क्या करके ऊपर जाकर देखभाल करके, हाँ भाई ठीक है ऊपर जा रही हूँ, फिर नीचे आ रही है। अब ये देखो अपना हो गया, कवर हो गया है ना। अरे भाई साहब क्या बात, मार्केट ऐसा कौन करता है भाई। चलो अब हम लगाते हैं अपना टारगेट सेट कर देते हैं। यहाँ पर एक सौ छियासठ सड़सठ का चल रहा है, मैं इसको एक सौ नब्बे कर देता हूँ। चलो ठीक है, नब्बे ठीक रहेगा। नब्बे का होते ही ये अपना सेल हो जाएगा, ठीक है ना। अभी देखो क्या बात, अब भी क्या दिक्कत, देखो अब मैं आपको बताऊं, अब दिक्कत आने के चांसेस बहुत ही कम है, क्योंकि एक बार मार्केट ने कर दिया ना, वो काम कर दिया, अब बार बार नहीं करेगी। इतनी इतना करेगी ना तो फिर मार्केट फिर मजा को फिर ट्रेड ही नहीं हो पाएगी अगर बार बार ऐसा करेगी। एक बार ट्रेड ट्रैप कर दे, एक बार कर ले, लेकिन बार बार ये सिस्टम काम नहीं होगा। यहाँ पर देखोगे ना तीस मिनट के टाइम फ्रेम में नेगेटिव कैंडल फॉर्म हो रही है यहाँ पर, देखो गौर से, ये देखो, अरे दस मिनट की क्यों निकल गई यार, पाँच, ये देखो कर क्या रही है भाई, भाई इसने हद कर दी। लेकिन मैं अपनी ट्रेड पे आज बना रहूँगा। अपना असल वही है जो अपना पहले वाली में था। अरे भाई आज तो कर दे कुछ प्रॉफिट, लास्ट डे है, थर्टी डे trading challenge का लास्ट डे है, तो ऐसे नहीं जाने देंगे मार्केट को। प्रॉफिट तो लेंगे, चाहे हो चाहे मतलब ग्रीन में होना चाहिए बस आज के दिन, या लाल में नहीं होना चाहिए। ओके क्या बात है। ट्रेंड लाइन देखो, ट्रेंड लाइन के नीचे उस डोजी कैंडल की क्लोजिंग हुई है और ईएमए के नीचे, जैसा मैं आपसे कह रहा था, ईएमए के नीचे अगर कैंडल की क्लोजिंग हो जाती है तो कंफर्मेशन पक्की है कि मार्केट नीचे आएगा। ये तो मार्केट का रोज का रोल है यार, ऊपर नीचे नीचे ऊपर <laughs> ऐसा तो इसको करना पड़ता ही है। अगर ऐसा नहीं करेगी तो भाई साहब इतनी आसानी से सभी प्रॉफिट कमा लेंगे ना यार, सभी पैसे कमा लेंगे, फिर लॉस किसका होगा। तो ये करना पड़ता है भाई, ऐसी कंडीशन ऐसी सिचुएशन आती है। तो आए भाई आए, हमें क्या, हम तो अपने ट्रेड पर बने रहेंगे और आराम से इंतज़ार करेंगे अपने टारगेट का। जा जा कितनी ऊपर जाती है तो देखते हैं। कम ऑन कम ऑन, बस इस कैंडल की क्लोजिंग ना बिल्कुल ऐसे ही हो जाए, मतलब थोड़ी सी नीचे आ जाए और ऐसे ही हो जाए, मतलब जो अपनी ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ कर रखी है ना वहाँ तक आ जाए बस, मतलब कि वो उससे नीचे रहे बस, और फिर पक्की कंफर्मेशन है बस। और ये डोजी कैंडल है ना, जो बीच में डोजी कैंडल है, वो उस कैंडल के नीचे कैंडल की क्लोजिंग हो जाए, पक्की कंफर्मेशन। पक्की कंफर्मेशन तो शुरू में ही थी भाई साहब, बिना एनालिसिस के मैं करता नहीं हूँ। आपको दिखाइए कि कहाँ पर मैंने ट्रेड ली है, कहाँ पर मेरा ऐसे लेट हुआ है, सब कुछ दिखाया है ना, दिखा रहा हूँ, देख सकते हो। आज मुझे थोड़ा सा टाइम मिला है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। मोबाइल में मैं किसी कारण से trading कर रहा हूँ, मोबाइल में आपको दिखा रहा हूँ, नहीं तो मैं टैब में दिखाता, किसी कारण से <laughs> समझने की कोशिश करो, ठीक है ना। देख, देखते जाओ, इसके क्लोजिंग में टाइम है अभी चालीस सेकेंड। ओके, कंफर्मेशन पक्की है, आ जा भाई मार्केट अब इतना ना सता, आएगी, कोई दिक्कत नहीं है, आएगी आएगी, इंतज़ार करते हैं। देखो भाई ट्रेडर हो, ट्रेडर के अंदर सस्पेंस होना ज़रूरी है, सस्पेंस होना ज़रूरी है, लेकिन वो तभी जब आप सही डायरेक्शन में ट्रेड लेकर बैठे हो। मार्केट ऊपर जा रही है, आप सस्पेंस मतलब सस्पेंस आपके अंदर बना हुआ है, नहीं मार्केट नीचे आएगी, नहीं मार्केट नीचे आएगी, वो सस्पेंस नहीं भाई, वो सस्पेंस नहीं, ये वाला सस्पेंस चाहिए। वो सस्पेंस कैसे, मैंने देखो एग्जिट कर दिया, मेरे विरुद्ध जब मार्केट जा रही थी तो मैंने एग्जिट कर दिया। तो ये थोड़ी सी एक्टिविटी, ये थोड़ा सा आपके अंदर होना चाहिए कि आपके विरुद्ध नहीं जानी चाहिए मार्केट, तुरंत एग्जिट करे, ठीक है ना। कुछ भी हो सकता है भाई, मार्केट है, कुछ भी कर दे, क्या पता, है ना। ये देखो भाई, अब मुझे कंफर्मेशन मिल गया यहाँ पर नब्बे परसेंट की मार्केट नीचे आएगा ही आएगा। अब मुझे कंफर्मेशन मिल गई नब्बे परसेंट, ठीक है ना। ये देखो अब देखिए कैसे नीचे नीचे नहीं आती है, अब देखते हैं। हाँ अब थोड़ा सा मुझे हाँ, सांस हद कर दिया मार्केट ने, मतलब बीस पच्चीस मिनट ले लिए एक ट्रेड में यार। आज यार बीस पंद्रह पॉइंट नहीं मिल रहे क्योंकि मॉर्निंग में आ चुकी है ना मूवमेंट यार, मुझे थोड़ा सा अब टाइम मिला है तो अभी मैं trading कर रहा हूँ यार, ठीक है ना। नहीं मैं यार मॉर्निंग में काफ़ी अच्छी मूवमेंट मिली है तो वहाँ पर कोशिश करते तो इतना रोले बाजा नहीं होता जो अभी हो रहा है। साइडवेज से चल रही है मार्केट, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, मैं साइडवेज में भी आपको करके दिखाऊंगा।
क्या on come on come on, शाबाश। देखा भाई क्या व्यू चेंज किया है मार्केट ने, एनालिसिस खतरनाक है यार, इस बात <laughs> मतलब मानना पड़ेगा यार, खतरनाक, क्या खतरनाक है यार। आ जा नीचे जल्दी से आ जा, अपना टारगेट हिट हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। 750 के आसपास आते ही अपना टारगेट हिट हो जाएगा। Come on market come on, बस एक बार एक बार ये बड़ी सी कैंडल बन जाए, बन जाएगी, चांसेस हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मतलब ट्रैपिंग ट्रैपिंग करके ना पता क्या क्या करके मार्केट आई है, तो आएगी मार्केट बढ़िया, एक बड़ी कैंडल बनेगी, 50 तक आएगी, 750 तक, बढ़िया एकदम मस्त कैंडल बनेगी। कम ऑन, हम्म, चलो दिखाता हूँ प्रॉफिट। हाँ चलो 3 पॉइंट का यहाँ पर प्रॉफिट चल रहा है, वो 700 का लॉस था, 800 का, वो रिकवर होकर ये 3 पॉइंट का चल रहा है, ठीक है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर क्या बात है, यहाँ पर थोड़ा सा नेट स्लो हो गया भाई सब लगता है, <laughs> मुझे स्क्रॉल करना पड़ेगा 5 पॉइंट का। अरे ये नेट ने तो कति खा लिया यार, ये जियो का नेट है, जियो का नेट चला रखा है मैंने, क्या यार नेट यार ऐसे कैसे चल रहा है ये ये कैंडल, क्या बात है, क्या बात है, सही है सही है, जाने दे। देखो खतरनाक, मैं खतरनाक मोमेंट मिली भाई। हम्म क्या आने देते हैं, सत्तर सत्तर बीस पॉइंट हो रहा है, क्या मस्त स्ट्रक्चर है, क्या भाई मज़ा आ गया। प्राइस एक्शन देखिए यार, क्या रिटेस्ट करके आई है मार्केट। क्या हो गया भाई। हाँ 5 पॉइंट का प्रॉफिट चल रहा है, स्क्रॉल करता हूँ, क्या बात है भाई यार, ये नेट ने खा लिया भाई, ये नेट थोड़ा सा कहीं जाना पड़ेगा। 7 पॉइंट का प्रॉफिट चल रहा है, come on come on come on come on come on, अब इतना इंतज़ार नहीं करा, टारगेट तो हिट होगा अपना। 90 पर मैंने इसको वो लगा रखा है 90 पर, तो आराम से मुझे मिल जाएंगे 10-15 पॉइंट। 10 तो मिल गए, देखो 10 पॉइंट तो मिल गए मुझे, क्या बात है, 12 पॉइंट मिल चुके हैं, क्या बात है। ये देख रहे हो आप, देखा देखा क्या बात है यार, आए है <laughs> क्या खतरनाक ट्रेड है। चलो 12 पॉइंट मिल रहे हैं, एसएल पर बना रहूँगा भाई, एसएल बिना नहीं। 12 पॉइंट, ये बस 90 का होने ही वाला है, 85, ओके सिर्फ चार चार पॉइंट है, तीन चार पॉइंट है, 83 यार कर दे यार, कर दे, अरे यार 90 पर है, कर दे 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 कर दे, 12 पॉइंट, कम ऑन, 12 पॉइंट, 13 पॉइंट, कम ऑन कम ऑन यार, ये नेट ने खा लिया है, आप मुझे स्क्रॉल करना पड़ रहा है बार बार। 13 पॉइंट, 14 पॉइंट, 85, 86, चार पाँच पॉइंट है, ओनली 5 पॉइंट, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, मिल जाएंगे आराम से, मिल जाएंगे, कोई घबराने वाली बात नहीं, मिल जाएंगे आराम से। थोड़ा सा मार्केट आएगी, थोड़ा सा नीचे की तरफ स्पाइक दे, come on come on come on come on, 5 point ही है मार्केट, ज़्यादा बड़ी बात नहीं है तेरे लिए, कम ऑन, शाबाश, नीचे की तरफ, कम ऑन, बस एक बार एक बार स्पाइक दे दे नीचे की तरफ, कॉन्फिडेंस बिल्कुल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। थोड़ा सा एक बार मार्केट नीचे आए प्लीज़, सिर्फ पाँच पॉइंट है नब्बे होने में। यहाँ पर अगर मैं आपको चार्ट दिखाऊं तो देखो कैंडल की क्लोजिंग हो चुकी है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आएगी मार्केट नीचे और हमें मिलेंगे पाँच पॉइंट। यार कोई बड़ी बात नहीं है, इतना तो मार्केट नीचे की तरफ स्पाइक देगी यार, इतना टाइम मार्केट ने लिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, इंतज़ार करते हैं। देखो बढ़िया स्ट्रक्चर बन रहा है एकदम नीचे का, हो सकता है नीचे भी चली जाए लेकिन मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मेरा सिर्फ टारगेट नब्बे का ही है और वो आराम से, बड़ी आराम से हो जाएगा। देखो हो गया लगता है मुझे तो, सोलह, ये लो सतासी के लगभग हो चुका है, सत्रह, क्या बात है, हम्म अट्ठासी, come on come on come on, सिर्फ एक पॉइंट बाकी है नब्बे का। ये लो, ये अपना जो भी है टारगेट कंप्लीट हो चुका है बड़ी आसानी से। आप देख सकते हैं किस तरह की यार मार्केट ने देखो कितने मतलब कि कितनी दिक्कतों के बाद मार्केट ने यहाँ पर जो भी है <laughs> मतलब कि क्या यार मार्केट चली है, ख़तरनाक, मज़ा आ गया है ना। देख सकते हैं आप सोलह सत्रह पॉइंट का जो भी है हमने सोचा, मतलब कि बीस का सोचा था, पंद्रह बीस सोलह जितना भी मिल जाए। और ठीक है मार्केट यार यहाँ तक ही चांसेस है मार्केट के आने के, और नीचे मैं एक्सेप्ट नहीं कर रहा हूँ कि नीचे भी आएगी, ठीक है ना। तो देख सकते हैं आप किस तरीके से पोजीशन डिटेल्स चलो दिखा देता हूँ आपको। और यहाँ पर देखो अपनी दो ट्रेड हुई है, टोटल इन्वेस्टमेंट और 200 क्वांटिटी, क्योंकि एक मेरी एग्जिट हो गई थी तो उसी को मैंने फिर से बाय कर लिया, तो टोटल ये निकल के आ रहा है, ठीक है ना। अभी देख सकते हो बढ़िया। चलो मैं आपको एक ट्रेड और लेकर दिखाता हूँ, टैब में चलते हैं, मतलब कि स्क्रीन पर चलते हैं, ठीक है ना। वहाँ पर मैं आपको एक और ट्रेड लेकर दिखाता हूँ। हम सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर चार पाँच पॉइंट लेंगे, ठीक है ना, ज़्यादा पॉइंट नहीं लेंगे। और मैं यहाँ पर पुट में ट्रेड बनाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैंने एक ट्रेड अभी आपके सामने उसी ट्रेड को एग्जिट किया है, सॉरी वो बाय किया है, जिस ट्रेड को मैंने यहाँ पर 1600 के लगभग प्रॉफिट किया था। इसमें अपना ज़्यादा टारगेट रहेगा दो के का, बस इससे ज़्यादा मैं नहीं लूँगा, ठीक है ना। हंड्रेड क्वांटिटी मैंने फिर से यहाँ पर बाय की है, तो अपनी तीन ट्रेड हो जाएगी आज की। और अभी देख सकते हो मैं ज़्यादा से ज़्यादा इसमें सिर्फ और सिर्फ दो हज़ार से ऊपर का, क्योंकि अपना दो के का ही टारगेट रहता है और आपको trading करके दिखानी थी। तो यहाँ पर मैंने एक पुट में ट्रेड ली है, ज़्यादा से ज़्यादा हम इसमें पाँच छः सात पॉइंट बस इतना, इससे ज़्यादा मैं ट्रेड जो भी है एक्सेप्ट नहीं करूँगा। और थोड़े से चांसेस इसके नीचे हैं, ज़्यादा थोड़े से चांसेस इसके नीचे हैं, तो कोई ज़्यादा वो वाली बात नहीं है कि नहीं होगा, बहुत बड़े आराम से हो जाएगा दो हज़ार से ऊपर का, ठीक है ना। तो ये मुझे करके दिखाना था आपको, चलो मैं दिखा देता हूँ, क्योंकि ये लास्ट का दिन है trading challenge का तीसवा पार्ट है ना, सो इसलिए, ठीक है ना। तो अभी हो जाते हैं चार पाँच पॉइंट है, इंतज़ार करते हैं। तो बस थोड़ी सी देर है, बस थोड़ा सा ये नीचे आए और चार पाँच पॉइंट बढ़ जाए और अपना काम यहाँ पर हो जाएगा। बस ये सोलह सौ चल रहा है अभी, चार चार पॉइंट ओनली देख सकते हो, चार पॉइंट मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं, इंतज़ार करिएगा मिल जाएंगे।
चार भी मिल जाएंगे, पाँच भी मिल जाएंगे, दस भी मिल सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना। सेटअप होना चाहिए बस आपका, थोड़े सही तरीके से आपको ट्रेड लेनी चाहिए, ठीक है ना। मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा सा इंतज़ार करिए और फिर जो भी है देखते हैं आगे क्या करते हैं। थोड़ा सा आपको लॉजिक भी बताऊंगा कि मैं इतने कॉन्फिडेंस से कैसे कह रहा था कि मार्केट नीचे आएगी, ठीक है ना। आ गई देखो, बस दो ढाई पॉइंट, ये देखो ये हो गया, देखो अपना दो हज़ार का, बस हो ही जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और ये हो जा भाई, हो जा जल्दी सी, come on come on come on. ये अठारह सौ, उन्नीस सौ और ये इकहत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, हो जा जल्दी सी। बहत्तर का ये देखो हो गया। चलो मैं इसको एग्जिट करता हूँ क्योंकि ज़्यादा मैं एक्सेप्ट नहीं करूँगा, क्योंकि देख सकते हो बाईस सौ, तेईस सौ, क्या बात है। ये देखो अपना तो तेईस सौ का होगा भाई, ये चौबीस सौ का भी हो जाएगा, ये पच्चीस सौ का भी हो जाएगा। चलो पच्चीस सौ का ठीक है, ठीक है ना, इससे ज़्यादा मैं एक्सेप्ट नहीं करूँगा। छब्बीस सौ का ठीक है, ठीक है, ओके। तो छब्बीस सौ का अपना हो चुका है। ये मैंने आपको थोड़ा सा दिखाया कि हाँ भाई चलो दिखा देते हैं आपको लाइव trading करके। और मैंने आपको आपके सामने यहाँ पर ट्रेड ली थी, देख सकते हो। और कितने पॉइंट लिए हैं मैंने भाई सब दस पॉइंट लिए हैं, आप देख सकते हैं, क्योंकि सोलह सौ थे, चार पॉइंट वो और छः सौ ये, तो दस पॉइंट मैंने ले लिए बड़े आसानी से। कुछ किया मैंने, मैं अभी आया ही हूँ मार्केट से और सीधा मैं मुझे दिखा हाँ भाई सिस्टम नीचे का बन रहा है, तो ये लो पुट में ही ले लिया भाई, सिंपल। और एनालिसिस तो मैं एक दिन पहले ही कर लेता हूँ और सुबह बैठ नौ पाँच बजे बैठ बैठ जाता हूँ मैं लैपटॉप पर, मोबाइल पर, तो दो एक घंटे तक मैं एनालिसिस करता हूँ और उसके बाद पूरे दिन जब भी सेटअप बनता है मैं काम कर लेता हूँ, ठीक है ना। पर देखो लॉस होगा तो लॉस होगा, प्रॉफिट होगा तो प्रॉफिट होगा, है ना। मार्केट है भाई, कुछ भी कर सकती है। अब किसी दिन बढ़िया होगा सेटअप अपना, किसी दिन वो थोड़ा सा लो पड़ जाएगा, तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। और अपने तीस दिन कंप्लीट हो चुके हैं, जैसा कि आ, मैंने कहा था आ, भाई काफ़ी दिन हो चुके हैं, काफ़ी टाइम हो गया है, क्योंकि बीच में यार काम वगैरह हो जाता है, इस कारण से तीस दिन आ, पूर, आज पूरे हो चुके हैं थर्टी डे trading challenge. और कल जो भी है आपको जो भी है प्रॉफिट एंड लॉस पूरा जोड़ कर जमा करके जो भी है सारा का सारा हम करने वाले हैं। मैंने बुक में लिखा हुआ है सारा का सारा प्रॉफिट लॉस, कितनी ट्रेड ली है, सारा का सारा, ठीक है ना। सारा मैं आपको जोड़ घटा कर और आपको लाइव दिखाऊंगा, ठीक है ना। ये सारा मैंने लिख रखा है, ठीक है ना। और हो सके तो आपको पीएनएल भी दिखाऊंगा जो भी है groww एप्लीकेशन में, ठीक है ना, ठीक है ना। तो कोई दिक्कत नहीं है, काफ़ी मज़ा आया होगा और काफ़ी आपको सीखने को मिला होगा। Thirty day trading challenge twenty के से हमने trading करी है। अब देखो क्या यहाँ पर सिस्टम क्या था कि बीस हज़ार का मतलब ये था कि मैं बीस हज़ार से trading कर रहा हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जैसे कि मान के चलो आपके आपका टोटल कैपिटल तीस हज़ार का हो गया, तो तीस हज़ार का हो गया है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप तीस हज़ार के तीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर दो, ये नियम नहीं है।
trading आपको करनी है, जैसे कि मैं भाई यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इतना कैपेबल हूँ कि मैं हंड्रेड क्वांटिटी ले सकता हूँ यहाँ पर, तो मैं हंड्रेड क्वांटिटी लूँगा। मैं यहाँ पर इस लेवल पर इतना कैपेबल हूँ कि मैं सिर्फ पाँच हज़ार से ही करूँगा, तो मैं यहाँ पाँच हज़ार ही रुपये इन्वेस्ट करूँगा। ऐसा थोड़ी ना करना है कि ट्वेंटी के trading challenge है तो ट्वेंटी के यहीं घुस दो, यहीं पर डाल दो सारा का सारा। नहीं भाई, कन्फर्मेशन क्या पता दस पॉइंट की हो, कन्फर्मेशन क्या पता पचास परसेंट हो, है ना। तो पचास परसेंट कन्फर्मेशन में पूरा कैपिटल कैसे डाल सकते हैं? और पूरा कैपिटल चालीस के हो गया मान के चलो, तो चालीस के चालीस के थोड़ी ना लगाएंगे पूरा कैपिटल, समझ रहे हो ना आप। सो, काफ़ी मज़ा आया होगा और आपको काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने को मिली होगी थर्टी डे trading challenge में, ठीक है ना। एंड जो भी है अब आगे क्या करते हैं देखते हैं। एंड कमेंट करिएगा और टेलीग्राम को ज़रूर फॉलो करिएगा, क्योंकि टेलीग्राम पर ही जो भी मैं पूछने वाला हूं कि अगला trading challenge चलाएं और क्या-क्या नियम फॉलो करने हैं। जैसे कि अगर आप बोलोगे कि मैं डेली आपको प्रॉफिट एंड लॉस दिखाऊं, पी एन एल ए दिखाऊं डेली, जैसे कि आज मैंने trading कर ली और कल के दिन जो भी है जो प्रॉफिट एंड लॉस है वो मैं आपको दिखाऊं, एंड सारा का सारा मतलब डेली प्रॉफिट एंड लॉस देखना चाहोगे या मंथ में देखना चाहोगे, जैसे कि पंद्रह दिन का trading challenge है तो क्या आप पंद्रह दिन में एक साथ देखना चाहोगे या फिर हर दिन का देखना चाहोगे profit and loss P N L, हर दिन का दिखाऊंगा पी एन एल, ठीक है ना। ये मुझे बताइएगा कमेंट करके। तो इन नियम को फॉलो करेंगे। अगर आप बोलोगे कि trading challenge नहीं चलाना और आगे, जो कि अब बीस के का हो गया है, तो अब मुझे बताइए कि हम पचास के से trading challenge करें या फिर तीस के से trading challenge करें या फिर फिर से हम जो भी है दस के से trading challenge करें, है ना। आप बता सकते हो अपना कमेंट, जिसके भी ज़्यादा कमेंट होंगे जिस भी तरह के वो मैं करूँगा। या फिर अगर आप ऐसा बोलो कि मैं trading challenge ना चलाऊं तो वो भी मैं फॉलो कर सकता हूं। अगर आप बोलोगे कि नहीं trading challenge नहीं चलाना, वैसे ही डेली trading किया करो। डेली का मतलब कभी दस हज़ार से, कभी पंद्रह हज़ार से, कभी पचास हज़ार से, कभी तीस हज़ार से, है ना, जैसा भी सेटअप बने उसके हिसाब से तो हम वो भी कर लेंगे, ठीक है ना। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और क्या-क्या जो भी है थर्टी डे trading challenge में जो भी है आपको सीखने को मिला है, क्या-क्या आपने जो भी है मेरे अंदर जो गलतियां हैं वो कमेंट करिएगा, क्योंकि कमेंट जो पढ़ेंगे ना उनसे सीखने को मिलेगा, जो भी कमेंट पढ़ेंगे सीखने को मिलेगा। क्या-क्या आपको तीस दिनों में मेरे अंदर जो भी है गलतियां दिखी हैं वो गलतियां भी कमेंट करके बताएं। क्या-क्या आपको बुरा लगा है, क्या-क्या आपको अच्छा लगा है, सारी चीज़ें आपको कमेंट में बता देनी है, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी कमेंट पढ़ेंगे उनको काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने को मिल सकती है, काफ़ी कुछ पता चल सकता है, ठीक है ना। जैसा भी आपको जैसा भी आपने सीखा है, जैसा भी आपको एक्सपीरियंस मिला है इन तीस थर्टी डे trading challenge में, वो सारा मुझे बताए, ठीक है ना। कोई दिक्कत नहीं है, जैसा भी आपको लगे, चाहे ख़राब लगा हो, बुरा लगा हो, कुछ गलती हुई है, कैसा जो भी आपके मन में आ रहा है सब कुछ जो भी बता दीजिएगा, ठीक है ना। सो उम्मीद करता हूँ इन तीस दिन trading challenge में आपने काफ़ी कुछ चीज़ें सीखी होगी और मुझे भी काफ़ी अच्छा लगा। एंड ये चैलेंज जो भी है फॉलो करके मुझे, मैंने भी काफ़ी चीज़ें सीखी हैं, काफ़ी गलतियाँ की हैं एंड उनको सुधारेंगे अगले trading challenge में और वो गलतियाँ नहीं करेंगे दोबारा जो अभी हमने गलतियाँ की हैं, ठीक है ना। सो बहुत बहुत धन्यवाद जो भी है वीडियो देखने के लिए, चैलेंज देखने के लिए एंड मिलते हैं अगले चैलेंज में। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्णा सभी को। Bye bye, tata, see you.